नमस्कार दोस्तों लीजिए आपके बहुत डिमांड करने पर ले आया मैं आपके लिए Auditing के Important Questions जो भी बच्चे भारत में एक्जाम जिने जा रहा हैं 2020 साल में और उनका Audit का एक्जाम है यहां तो यह Single हो या फिर Income Tax के साथ हो जैसे Delhi University में SOL और NCWeb के बच्चों का Second Year के बच्चों का यह Income Tax के साथ में होता है तो जो बच्चे यह एक्जाम देने जा रहे हैं उनके लिए यह बहुत ही बढ़िया वीडियो यह होने वाली है इससे उन्हें पता चलेगा कि उन्हें कौन-कौन से Question करने हैं क्योंकि यह Theory Paper है और मैं बच्चे बहुत जादा इसके उपर Time Spend नहीं करना चाहते हैं तो मैं कुछ Important Question आपके लेकर आया हूँ थोड़ा सा मैं उनका Answer भी बताता रहूँगा, Idea भी मैं आपको देता रहूँगा तो आप वीडियो वो देखिए आकर तक और आपको बहुत फाइदा कि इस वीडियो से होने वाला है मैं हूँ आपका दूस्ता शुक कुमार और आप देख रहे हैं अपना YouTube Channel Edutrix सबसे पहले देखते हैं Chapter 1 Auditing का इसके दर हमारे पास statement आती है, बहुत ही important है, बहुत बार repeat होती है An auditor is a watchdog, not bloodhound जो auditor है, वो देखने वाला कुत्ता है, watchdog है watchdog है, जो गेट पे खड़ा रहता है, वो actually करता कुछ नहीं है, बस भोगता रहेगा काटता नहीं है, शिकारी कुत्ता नहीं है, bloodhound तो वो शिकारी कुत्ता नहीं है, बस ऐसी देखने वाला कुत्ता है ऐसा इसलिए का जाता है, क्योंकि जो auditor होता है, उसके पास कोई power नहीं होती पहले यहीं बता देता हूँ कि auditor क्या होता है, यह auditing का मतलब क्या होता है जो भी company ने accounts maintain किये हैं उन accounts को check करना, verify करना, auditing क्या लाता है और जो यह काम करता है, उसको auditor गोलता है तो auditor जो है, वो सिर्फ चेक कर सकता है और board of directors को और central government को बता सकता है कि वह यह company ठीक से काम कर रही है, या फिर नहीं कर रही है या फिर यहाँ पर फना फना गड़ पड़ उसके पास खुद कोई power नहीं होती कि वो किसी के against कोई action ले सके इसलिए यह statement बोली जाती है फिर एक दूसरी statement आती है accounting is a necessity to business but auditing is luxury इसमें आपको यह बताना है कि जो accounting है, भी वो तो necessary है वो तो आवशक, सभी के लिए आवशक है चाहे चोटा business हो, चाहे बड़ा business हो हर किसी को अपने accounts maintain रखने होगे और आपने देखा होगा कि चोटा से चोटा दुगादार भी चाहे किसी भी form में रखे, लेकिन वो अपने accounts maintain करता है लिखा पड़ी, रोज की करता रहता है तो अगर profit loss वगरा जानना है और अगर दुगान को side करें अगर चोटा सा business भी है तो उसको भी देखिए अपने return वगरा फैल करनी है तो उसके लिए भी उसको accounts अपने maintain करने पड़ेंगे तो accounts तो सभी के लिए maintain करना जरूरी है, आवशक है लेकिन जो auditing है वो सभी को नहीं करानी होती है एक particular criteria है अगर वो criteria cross होता है ये output wise, turnover wise, net profit wise इस तरह का एक criteria है अगर वो criteria cross होता है तभी company को auditing करानी होती है नहीं तो नहीं करानी होती है अब क्योंकि यहाँ पे word use was luxury तो मैं short form में बता देता हूँ कि जो बहुत बड़ी-बड़ी companies होती है सिर्क उन्हीं को ही audit कराना होता है criteria आप इसका देख सकते हैं check कर सकते हैं net का रालाम से मिल जाएगा फिर तीसरी statement आती है deduction and prevention of errors and fraud is the main objective of auditing इस question में आपको auditing के सारे objectives बताने है तो main बात इसमें क्या है कि auditing का सबसे पहला अदेश है यह होता है कि वो detect करेगा ढूंडेगा और prevent करेगा बचाएगा इससे errors and frauds गलती और दोके बाजी तो बस यही इसका main objective है कि auditing जो है unjection जो है वो धूंडता है और बचाता है गलतियां और दोके बाजी अब देखते हैं chapter 2 audit कितने तरह के हैं यह भी paper में बहुत ज़्यादा आता है तो पहला difference है आपका यहां पर main continuous audit और annual या final या periodic audit continuous audit का मतलब होता है कि जो पूरे साल चलता रहता है हर एक particular interval के बाद जैसे एक महीने बाद, दो महीने बाद, तीन महीने बाद यह पूरे साल चलता रहेगा यह होता है आपका continuous audit और जो annual या final या periodic audit होता है यह जब आपके सारे final accounts बन जाते है फिर उसके बाद यह शुरू होता है यानि कि end होने पर और फिर तब तक चलता रहेगा जब तक उसका conclusion नहीं निकल जाता दूसरा आपका important आता है statutory audit और internal audit statutory audit में जो auditor है वो बाहर से आता है compulsory है यह कुछ companies के लिए audit कराना तो यह बिल्कुल compulsory law को follow करते हो यह करा जाता है यह इसलिए इसको statutory का जाता है क्योंकि यह समयधानिग है क्योंकि यह कराना ही पड़ेगा कानूनी प्रक्रिया को पूरा करते हो फिर internal audit आता है internal audit जैसे कि इसका नाम है internal audit कराने के लिए company नाम अपनी company के अंदर ही जैसे एक department बना दिया अपना department में अपने company के अंदर ही इनोंने एक particular sector बना दिया और उसका काम है internal audit करते रहे हैं अब दोनों के auditing में फर्क होता है internal audit जो है वो सिर्फ अपने जो अंदर business की जो process है जो working है वो सिर्फ उसी को ही audit कर सकता है उसी को ही check कर सकता है इससे ज़्यादा और नहीं लेकिन जो statutory audit है तो वो final accounts की auditing करता है वो main सभी की auditing करता है फिर आता है हमारे पास audit process इसके नदर direct question के आता है internal check बताओ इसकी प्रकरिया procedure बताईए इसके features बताईए और एक अच्छा internal check system कैसा होना चाहिए ये बताईए internal check का मतलब यह होता है कि काम करने का ऐसा तरीका हो कि काम भी होता रहे और एक दूसरे का cross checking भी होती रहे जैसे पाच्छे लोग मिलके काम कर रहे है तो उसमें काम करने का तरीका ही होगा कि एक का किया हुआ काम दूसरे के द्वारा automatically check होता रहेगा, फिर internal check और क्या है suitable internal check system wage payment कौन सा होता है ये बताना है आपको फिर internal control और internal check और internal audit, इन तीनों में difference क्या है, ये important है ये आपको पढ़ना चाहिए ठीक से और internal audit का purpose क्या है देखिए जो जो कुछ थोड़ा बहुत आपको idea देना possible है वो मैं सब जगा idea दूँगा लेकिन जहां पर आपको टीक से बुरा पढ़ना पचाहिए तो वो आपको पढ़ना ही होगा फिर error कितने तरह की होते हैं फिर audit report कितने तरह की होती है और short notes है कुछ qualified report है, audit working papers है audit evidence है, audit program है तो ये तीसरा जो हमारा chapter है ये बेहद important है क्योंकि यहां से maximum question आते हैं तो इसलिए अगर आप इसे बहुत अच्छे से पढ़ेंगे तो आपका जो auditing वाला sector है वो बहुत अच्छा cover हो जाएगा फिर आता है जी chapter 4 vouching अब vouching के से पहले आप पहले ये सबज़ें कि voucher क्या होता है 11th class में भी पढ़ लेते हैं voucher, voucher जो होता है वो कोई भी एक documented proof होता है अब जैसे for example आपका एक जो voucher हो गया, जो सबसे पहले हम voucher बनाते हैं, किसी को payment करी तो उससे हमने voucher sign करा लिया check की तरह होता है voucher, जिस पर लिखा होता है हमने इस आदमी को फणा फणा चीज के लिए इतने पैसे दिये हो, उससे हम sign करा लेते है एक slip होती हो तो voucher तो एक तो ख़दी हो गया फिर आपका check हो गया कोई tax bill हो गया कोई invoice हो गया कोई debit note, credit note कोई किसी भी तरह का documented proof जो होता है bills payable होगे bills receivable होगे तो यह बहुत बड़ी list है तो इस तरह से कोई भी documented proof है तो उसको voucher बोलता है अब vouching क्या होती है vouching का मतलब होता है जितने भी यह सब मैंने आपको documents बताए इन सब को check करना ही vouching कहलाता है तो यह हो गया आपका vouching तो मतलब यहां पर हम यह ही check करते है कि जो कुछ भी payments बता रखी है जैसे P&L हो गया P&L में देखिए बहुत सारे खर्चे होता है तो जितने भी वो खर्चे हैं तो उन सब कर्चों के पीछे bills available यानि सबूत है या नहीं उन कर्चों के पीछे के सबूत यानि या बिल या कोई भी documented proof या कोई voucher या कोई payment कुछ ना कुछ होना चाहिए तो वो है या फिर नहीं है सही है या गलत है तो वो check करना वाउचिंग कहलाता है तो statement आती है वाउचिंग is the backbone of the auditing अब भाई अगर auditing करनी है auditing करनी है तो मलता अब यही तो check करेंगे न कि जैसे P&L के अंदर भाई सारे खर्चे बता रखे है अब company क्या करती है profit कम करने के लिए खर्चे बढ़ा देती है तो जो खर्चे दिखा रखे है तो खर्चे सही भी है या नही है आप वो देखेंगे कि उनकी salary है या नहीं आप कहते हो जी चाय का 50,000 उपे का खर्चा लिखा हुआ है साल का भाई दिखाओ चाय वाले को payment करी होगी उससे voucher sign कराया होगा तो दिखाओ आप 50,000 उपे की कौन सी चाय पी लिए आपने तो इस तरीके से बोला जाता है कि भाई जो अगर ये हम सब voucher चेक कर लेते हैं कि डॉक्यमेंटर प्रूफ सारे है या नहीं तो यही तो read की हड़ी है यही तो basic है auditing का इसके बाद direct question भी आते हैं जैसे कि vouching दरही कैसे करेंगे आप cash sale की receipts और debtors की cash purchase की payment to creditors, payment to wages purchase of land and building तो इन चीज़ों अब कि आप किस तरह से vouching करेंगे यह paper में बहुत आता है कि आपको इसमें से 2-3 item वो दे देता है और कहता है बताइए आप इनकी vouching किस फरकार से करेंगे और इसमें से अगर आप 2-3 item पढ़ भी लेते हैं तो आप एकदम से समझ जाएंगे कि इनमें लिखना क्या होता है main बात इनमें यही रहेगी कि आपको transactions से related जितने भी supportive documents है documented proofs है उन सब को check करने की बात ही होती है और कुछ नहीं होता है फिर आता जी हमारे पास verification अब यह vouching और verification दोनों एक जैसे लगता है तो इसलिए सबसे पहला question जो आता हो यही आता है कि vouching और verification और difference क्या है जो main main मोटा मोटा difference है वो यह है कि दोनों का मतलब तो एक ही चीज होता है check करना verify करना लेकिन vouching में हम check करते हैं documented proof pndl वाली items के और verification में हम check करते हैं values सब कुछ appreciation depreciation किसके assets और liabilities के तो अगर मैं बहुत simply बोलू तो vouching is related with profit and loss account और verification is related with assets and liabilities data question की आते है आपको verification करना है किसकी creditor की loans की contingent liabilities की plant and machinery, land and building, cash, stock and trade तो देखिए जितनी भी items सारी के सारी है यह आपकी balance sheet वाली items है तो इनमें से वो आपको कुछ भी 2-3 items दे देता है और कहता है जी इनकी आप verification कैसे करेंगे तो आपको आप यह जितनी भी चीजे लिखिए हैं यहाँ पर इनको check करना है verify करना है तो कैसे करोगे for example, मैं लेता हूँ plant and machinery अब plant and machinery अब यह एक आपकी fixed asset होगी अब fixed asset के लिए आप क्या के check करोगे suppose अगर खरीदी है तो उससे related सारी documentary proof अगर बेची है तो उससे related सारी documentary proof अगर आप कहते हैं जिसको एपर depreciation लगा है या फिर नहीं लगा है तो इन सबसे related जितना भी है वो सब आप values and documents check करेंगे हो गया verification of plant and machinery इसके बाद आता है audit of joint stock companies यह भी बहुत important है और जब तक आप auditing पढ़ेंगे या तिर आप company law पढ़ेंगे यह तो आपका पीछा छोडने वाला है यह किसी भी auditor की qualifications क्या होती है और disqualifications क्या होती है qualification देखिए मैं shortcut में बता देता हूँ थोड़ा साथ auditor की कोई खास qualification नहीं होती बच्चे सोचते हैं कि हम कोई अगर एक particular course कर लेंगे या degree ले लेंगे तो हम auditor बन जाएंगे auditor की कोई खास special degree या course नहीं होता है यह जो भी auditor होता है यह अपनी field के export होता है जैसे chartered accountant होता है या company secretaries होता है या cost and marine accountant होता है तो अगर यह auditing कर सकते हैं तो यह auditing करते हैं और इसके लिए इनके पास जो मैंने qualification बोली वो होनी चाहिए experience होना चाहिए और इनके पास exportism होना चाहिए तो यह कर सकता है disqualification इसके बड़ी simple लाती है जैसे board of director चाहिए तो resolution pass कर गए ने निकाल सकते है या by court भी by law भी निकाला जा सकता है अगर यह पावल हो गया अगर यह insolvent हो गया अगर इसने कोई cheating करी अगर यह अपना काम ठीक से नहीं कर रहा है अगर इसके against कोई case waste हो गया है तो इस तरीके से इन सारे cases में यह disqualify हो जाएगा यह auditing नहीं कर पाएगा फिर rights and duties क्या होती है इसको auditor की यह भी आप पढ़ेंगो तो बहुत simple सा कोश्य है ना भी अपना काम ठीक से करे और अपनी जो limits हैं वो भी cross ना करें और इसका काम है गलतियों को चेटिंग को ढूंड़ना तो यह ऐसा नहों कि company के साथ ही मिल जा है और उनके साथ ही बोले कि भी कोई बात ने तुम जो मर्जी करो मैं सब देख लूँगा तो इस तरह से बड़ा असान सा यह वाला और topic बनता है आप चाहें तो आण सब्सक्राइब सकते हैं किस तरीके से auditor को अठाया जा सकता है resolution पास करके उसको अठाया सकते हैं जैसे मैंने बताया भी court law के द्वारा भी उसको अठाया जा सकता है तो इस तरह के यह कुछ नियम है यह आप पढ़ेंगे तो यह भी आपको आसानी से याद हो जाएंगे तो दोस्तों यह थी एक वीडियो जो आपको थोड़ा help करेगी थोड़ा क्या मैं तो कहता हूँ आपको बहुत सब्सक्राइब करेगी आप बस यह question कर लिए आपको auditing का का काम हो जाएगा तो मेरी तरफ से आपको बहुत बहुत शुब गामने आप अच्छे से पढ़िए बार बार पढ़िए अपने दोस्तों को भी maximum शेयर कीजिए वीडियो इसी तरह से जुड़े रहे और मिलता हूँ मैं आप से एकली वीडियो में धन्यवाद